Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का जो टॉपिक है वो है third party situation. Okay dear, तो आज हम पूरा देखेंगे, आपके बारे में देखेंगे, आपके पार्टनर के बारे में देखेंगे और डियर उस थर्ड पार्टी के बारे में देखेंगे जिसके कारण आपकी और आपके पार्टनर की लाइफ जो है जिसमें इतनी सारी प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है, आप इतना ज़्यादा परेशान हो गए हैं। तो चलिए आज हम यही देखेंगे इस थर्ड पार्टी सिचुएशन में कि अभी आपकी फीलिंग्स क्या है, आपके पार्टनर आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, थर्ड पार्टी को लेकर क्या सोच रहे हैं, क्या चल रहा है। तो सारी सिचुएशन के बारे में आज जानने की कोशिश करेंगे डियर कि क्या चल रहा है। डियर ये लास्ट शफलिंग है dear, general collective timeless reading है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिए, बाकी को स्किप कर दीजिए। ओके, पूरा फोकस करना है आपको अपने पार्टनर के ऊपर ताकि मुझे आपके पार्टनर की एनर्जी मिल सके और थर्ड पार्टी की भी। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें। चलिए यहाँ पर कुछ कार्ड्स निकले हैं डियर, तो देख लेते हैं। जजमेंट का कार्ड निकला है डियर, सबसे पहले आपके लिए हैरोफेंट है। नेक्स्ट कार्ड यहाँ पर टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन हो सकते हैं डियर, ठीक है, तो आपकी एनर्जी पे आई है। चलिए अदर डेक से भी देख लेते हैं। बॉटम की एनर्जी जो है वो है मैजिशियन। ओके, तो बॉटम की एनर्जी जो आई है मैजिशियन आई है। नेक्स्ट कार्ड के थ्रू देख लेते हैं कि क्या आता है, फिर हम स्टार्ट करेंगे। ओके, यहाँ से मैं आपके पार्टनर के लिए कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ कि आपके पार्टनर जो हैं आपको लेकर क्या फील करते हैं, क्या नहीं, उनकी फीलिंग्स क्या है और कैसा सोचते हैं आपको लेकर। तो चलिए, एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है डियर। एक सेकेंड, अब आपको कार्ड दिख रहा है। एस ऑफ सोर्ड्स है, पेज ऑफ वॉन्ड की एनर्जी है, टू ऑफ कप्स है। ये रिश्ता जो है कहीं ना कहीं ट्विन फ्लेम वाला कनेक्शन मुझे लग रहा है। सोलमेट हो सकते हैं आप लोग या फिर ट्विन फ्लेम कनेक्शन है डियर आप लोगों का। सोल कनेक्शन तो है, ठीक है, सोल कनेक्शन है। यहाँ पर रिश्ता खराब करने में कुछ तो बाहरी लोगों का हाथ है, मैनिपुलेशन किया आपके पार्टनर की, कुछ तो बेवकूफ़ियाँ रही है, आपके पार्टनर की एनर्जी जो है वो बेवकूफ़ वाली रही है, उन्होंने हमेशा अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से इस रिश्ते को ख़राब किया है, ठीक है। तो यहाँ पर फोर ऑफ वॉन्ड है बॉटम की एनर्जी से, सेवन ऑफ पेंटिकल्स है। चलिए और कार्ड निकाल लेते हैं थर्ड पार्टी के लिए कि थर्ड पार्टी के लिए क्या फीलिंग्स है, थर्ड पार्टी को लेके क्या फील करते हैं और क्या उनके दिल में है, ठीक है।
टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है डियर, टेन ऑफ सोर्ड्स निकला है। यहाँ से है ten of pentacles, oh my god, यहाँ पर है three of pentacles, three of pentacles है। चलिए दो कार्ड आ गए, हाथ में ले लेते हैं। नाइन ऑफ पेंटिकल्स और यहाँ पर है hermit, four of cups, the moon, moon की एनर्जी आई है। ये थर्ड पार्टी के कार्ड्स हैं। ओके डियर, वहाँ मैंने आपके कार्ड निकाले हैं, आपके पार्टनर के थिंकिंग के कार्ड निकाले हैं, ये है थर्ड पार्टी के कार्ड। और डियर यहाँ पर है एट ऑफ वॉन्ड्स। तो ये थर्ड पार्टी के कार्ड्स हैं जो निकल चुके हैं। और यहाँ से बॉटम की एनर्जी देख लीजिए, द मैजिशियन। क्या है, थर्ड पार्टी के पास कोई काम नहीं बचता है तो सिर्फ एक मैजिक ही है उसका लास्ट और आखिरी उपाय। तो डियर यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये जो भी थर्ड पार्टी है इसका लास्ट, अ, जो है वो यही रहता है। साइन की बात कर ली जाए डियर तो आप लोग साइन देख लीजिए। साइन मैं आप लोगों को बता देती हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पर एयर साइन है, फायर साइन है और अर्थ साइन है और डियर यहाँ पर वाटर साइन भी है। तो सारे साइन हमारे पास में है। पहले तो है कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि है। तो ये राशियाँ यहाँ पर आई हैं। और बात करी जाए कि थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर और आपका रिश्ता जो है तो आपको अकेलापन फील होता है। अभी आपकी सिचुएशन की बात करी जाए तो अभी आप पूरी तरह से अपने आप को अकेला फील कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आपके लाइफ में कोई तो होता जिसको आप अपनी बात बता पाते। आपके दिल में ये बातें चल रही हैं, आप बहुत परेशान हैं, आपकी लाइफ ऐसे मुकाम से गुजर रही है जहाँ पर आपको एक बात करने वाला साथी चाहिए। आप ये सोचते हैं कि आपकी ज़िंदगी में भी कोई और इंसान होता जिसको आप अपने दिल की सच्चाई बता पाते या आर या आप अपने जो प्रॉब्लम्स है वो उनसे शेयर कर पाते या आपको कोई समझने वाला इंसान आपकी लाइफ में होता तो, या फिर वो कोई इंसान जो आपको सही राय देता। तो ऐसी कोई बात आपके दिल में चल रही है आपको लेकर। और डियर आप बहुत ज़्यादा परेशान दिख रहे हैं मुझे, आपको आ, समझाने वाला कोई नहीं है, ठीक है। आप बिल्कुल अकेला फील कर रहे हैं, अलोन फील कर रहे हैं, आप अंदर ही अंदर घुट रहे हैं। अकेलापन आपको आ, बिल्कुल बेचैन कर दे रहा है, बिल्कुल अलोन फील कर रहे हैं, आपको बहुत बुरा लग रहा है, बहुत परेशानियां आपको घेरी हुई है। कहीं ना कहीं आप अपने परेशानियां का सॉल्यूशन ढूंढना चाह रहे हैं। क्यों? क्योंकि आपकी ज़िंदगी में इस पार्टनर की वजह से जो तूफान आया है, जो परेशानियां आई हैं, जो डिप्रेशन आया है, वो सारी चीज़ों से आप अकेले में फील कर रहे हैं, अकेले सोचते चले जा रहे हैं, किसी से शेयर नहीं कर पा रहे, अपने दिल की बात आप बता नहीं पा रहे, तो आपको बेचैनी बहुत हो रही है। आपको समझ नहीं आ रहा कि क्या करें, बिल्कुल अकेले हो गए हैं डियर। आप सोचते हैं आजकल बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, सोचा बहुत जा रहा है, जीवन से क्या मिला आपको, आप इस बारे में सोच रहे हैं कि आपके लाइफ का क्या हुआ, आपने जब से इस love relationship में कदम रखा है तब से आपकी लव लाइफ का क्या हो गया, पहले आपकी लाइफ कैसी थी, अब आपकी लाइफ में क्या बचा है, क्या रह गया है, आपको क्या पाने की ज़रूरत है और आपने क्या खो दिया। इन सब चीज़ों में आप इस तरह से उलझे हुए हो कि ना आपको खाने का होश है ना पीने का होश है। एक तरह से बोला जाए तो चैन सुकून आपका कहीं खो गया है। देखिए, आप जो हैं बहुत ज़्यादा उलझे रहते हैं, आप ऊपर वाले से बस दुआ कर रहे हैं कि आपकी ये क्या अ, गलती थी, आपकी क्या प्रॉब्लम थी जो आपने इतना उन यानी ऊपर वाले ने आपको इतना दर्द दिया है, तो आप ऊपर वाला क्यों दर्द देगा? ये आपका हाथ का खुद का बनाया हुआ है, क्योंकि आपके कुछ पास्ट के ऐसे कर्मा थे जो आपके साथ जुड़े हुए हैं और आपके पार्टनर के साथ में। आपके पार्टनर जो है आपका पास्ट लाइफ है, पास्ट लाइफ से जुड़ा हुआ ये पार्टनर है डियर। और अगर आप ये सोचते हैं कि ऊपर वाले की गलती है, ऊपर वाले ने मुझे जो दिया है, तो ये गलत है, बिल्कुल गलत है। ऊपर वाले ने आपके पास्ट के ही चीज़ों से आपको मिलवाया है, आपको बताया है कि हाँ ये चीज़ें जो है आपकी लाइफ में क्या मायने रखती है, कितनी वही चीज़ें आपके पार्टनर को भी ये ऊपर वाला सिखा रहा है, कहीं ना कहीं उनको भी वैल्यू करना सिखा रहा है। हो सकता है कि आपके पार्टनर जो है कभी आपके वैल्यू नहीं करते हैं, तो ये जो ट्रिगर आपके पार्टनर को भी मिल रहे हैं हम देखेंगे, क्योंकि यहाँ कार्ड्स मैंने आपके पार्टनर के भी निकाले हैं, आप देख रहे हैं कि कितने ट्रिगर उनको मिल रहे हैं। तो ये सब क्या है, यूनिवर्स का, डिवाइन का एक प्लान होता है, एक दूसरे को सबक सिखाकर ही वो हम दोनों को एक दूसरे के करीब लाने की कोशिश करता है। तो वही चीज़ यहाँ पर दिख रही है। आप अपनी गलतियों को ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं कि आपसे कहाँ गलती हो गई, कहाँ कमी रह गई ऐसी जो आपका पार्टनर जो है आपके साथ में इस तरह का बिहेव करके चला गया। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है आप अपने सवालों में, अपने जवाबों में उलझे हुए हैं। देखिए, आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है। आप जस्टिस मांग रहे हैं, क्या मांग रहे हैं आप? जस्टिस मांग रहे हैं यूनिवर्स से, डिवाइन से। हो सकता है कि आपकी लाइफ में कुछ लीगल इशू चल रहे हैं, हो सकता है कि आपके पार्टनर ने आपको इस तरह से इस सिचुएशन में लाके खड़ा कर दिया है कि आपके लाइफ जो है वो एक लीगल इशू से गुजर रही है, लीगल केस चल रहे हैं और आपको चाहिए क्या? जस्टिस चाहिए। आप अभी इस समय जस्टिस की उम्मीद करके बैठे हैं। काफ़ी लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको हर तरह से अपनी लाइफ में जस्टिस चाहिए। जो लोग लीगल इशू में फंसे हुए हैं वो तो हंड्रेड परसेंट जस्टिस की उम्मीद कर रहे हैं कि उनको जस्टिस मिले, उनके साथ में न्याय हो, जिस भी कारण से उनके साथ में अन्याय हुआ है उसमें आप जस्टिस की उम्मीद कर रहे हैं, ठीक है।
मैनिफेस्टेशन बहुत कर रहे हैं डियर आप, बहुत ज़्यादा मैनिफेस्टेशन की तरफ आपके कदम बढ़े हैं। कहीं ना कहीं आप यूनिवर्स की तरफ ज़्यादा कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं। लीगल केस में फंसे हैं डियर, आपको यूनिवर्स से जस्टिस चाहिए। कहीं ना कहीं आप जस्टिस की उम्मीद करके बैठे हैं, न्याय चाह रहे हैं, उम्मीद है आपको कि आपको न्याय मिलेगा और उस न्याय की उम्मीद ही आपकी आखिरी उम्मीद है, क्योंकि आप अपने पार्टनर से बुरी तरह टूटे हुए हैं। आप अब अपने ऊपर काम कर रहे हैं। मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि आपने क्या करना शुरू कर दिया, अपने माइंड को अ, समझा दिया है किसी तरह से या समझ लिया है कि जो आपका जीवन में ये सब हुआ है वो आपके खुद की करनी है या आपका लेखा जोखा है। इस तरह से आपने अपने माइंड को कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ किया है, वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। आप अपने आप ऊपर काम करना शुरू कर दिए, आप हील हो रहे हो किसी तरह से, आप हीलिंग प्रोसेस में दिख रहे हो मुझे। हो सकता है कि आपने किसी ऐसे हीलर से हीलिंग करवाई है या फिर आप कोई हीलिंग प्रोसेस कर रहे हैं जिससे आपके जो अंदर, अ, जो इतना ज़्यादा डिप्रेशन था, जो इतना ज़्यादा सेपरेशन था, आप डिप्रेशन में जो थे ना, उससे हील करने के लिए आपने हीलिंग प्रोसेस ली है डियर। ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है, कुछ लोगों ने ली होगी या हीलिंग करवाई है डियर, ये चीज़ दिख रही है। आप नेचर के साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं। आप में से काफ़ी लोग जो हैं आजकल नेचर के साथ में कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं, नेचर के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं, खुद को ठीक करते हुए दिख रहे हैं मुझे। आप अपने जज्बातों पर काबू रख रहे हैं। बहुत ज़्यादा आपके जो जज्बात थे इमोशनल हो जाया करते थे, अपने पार्टनर की तरफ बार बार झुक जाते थे, अपनी गलती ना होते हुए भी वहाँ की तरफ रूट ले लिया करते थे। तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है अब आप यूनिवर्स से, डिवाइन से गाइडेंस की तलाश में आप भटक रहे हैं कहीं ना कहीं, और डियर आप किसी से गाइडेंस लेना चाहते हैं। मुझे लगता है कि आप में से काफ़ी लोगों के दिमाग में ये चलता है कि मुझे एक tarot reading ले लेना चाहिए जिससे मुझे गाइडेंस मिल जाए या फिर कोई एक रास्ता मिल जाए। फिर बाद में आप लोग सोचते हैं कि अरे क्या होता है क्या नहीं, तो यहाँ पर आपका कंफ्यूजन दिखता है। पर डियर आप गाइडेंस की तलाश में भटक तो रहे हैं। मुझे क्लियर दिख रहा है कि आप में से काफ़ी लोग किसी से गाइडेंस लेना चाहते हैं या फिर किसी गाइडेंस की तलाश में आप भटक रहे हैं। आजकल आप बहुत ज़्यादा यूनिवर्स से, डिवाइन से कनेक्ट होने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, आपको कहीं ना कहीं गिल्ट फील होता है कि आपने अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मार ली है कहीं ना कहीं इस पार्टनर को चुन के, इस पार्टनर के साथ कनेक्ट होकर। तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि आप अभी बहुत ज़्यादा अपने रिलेशन को लेके बहुत परेशान हैं। जिस भी कारण से ये रिलेशन ख़राब हुआ है उसका जिम्मेदार आप कहीं ना कहीं अपने आप को मानते हैं कि आप में ही कोई कमी रह गई थी, आप उस पार्टनर को समझ नहीं पाए थे, आपकी मोहब्बत को वो इंसान नहीं समझ पाया। तो डियर यहाँ पर आपको ऐसा भी लगता है, आपको ऐसा लगता है कि आपका पार्टनर आपको छोड़कर चला गया। काश अगर आप अपने पैरों पर खड़े होते तो आज ये आपको सिचुएशन ना आती, आप उसके मोहताज ना होते, आपको ये प्रॉब्लम का सामना ही नहीं करना पड़ता अगर आप अपने इंडिपेंडेंट होते तो। ठीक है, यहाँ पर ये चीज़ दिख रही है, लेकिन यहाँ पर ये भी दिख रहा है आपको ऐसा फ्रस्ट्रेशन हो रहा है कि आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, आपको लग रहा है कि आप क्या कर लें, समझ नहीं आ रहा है। तो आजकल आप अपने आप को शांत रखने के लिए कुछ ना कुछ म्यूज़िक सुनते हैं, कुछ ना कुछ लोगों के साथ में बैठने की कोशिश करते हैं ताकि आप उस इंसान को भूल पाएँ जिसने आपकी लाइफ को बर्बाद कर दिया है, जिसने आपके लाइफ में एक तरह से कहा जाए तो सेपरेशन और इतना ज़्यादा आपको कठेरे में खड़ा कर दिया है, है ना। जजमेंट आपको तभी तो जजमेंट की ज़रूरत पड़ी है, तभी तो आपको न्याय की ज़रूरत पड़ी है। मतलब इस इंसान ने लीगल इशू में आपको फंसा दिया है, लीगल इशू के थ्रू आपको खड़ा कर दिया है कठेरे में। और डियर आपको सफाई देनी पड़ रही है आज कि आप आ, क्या हैं क्या नहीं, ये पार्टनर क्या है। तो आज आप कठेरे में खड़े हैं, ठीक है। तो आपको बहुत बुरा लग रहा है इस इंसान के कारण, आपको बहुत शर्मिंदगी महसूस हो रही है कि कभी आपने इस इंसान से प्यार किया था। अभी आप क्या कर रहे हैं, अभी आप अपने दिल की सुनने की कोशिश कर रहे हैं, आप मैनिफेस्टेशन वर्क कर रहे हैं और डियर ये आपका मैनिफेस्टेशन वर्क भी काम नहीं कर रहा है क्योंकि आपके दिमाग में शांति ही नहीं है, आप उलझे हुए हैं। आप मैनिफेस्टेशन तो कर रहे हैं पर आप क्या कर रहे हैं, सही तरीके से मैनिफेस्टेशन को यूज़ ही नहीं कर पा रहे। आपका दिमाग इतना अशांत है, आपके दिमाग में इतनी खलबली मची हुई है कि आपका कोई भी काम हो नहीं रहा है, ठीक है। आपकी प्रेयर आप जो कर रहे हैं यूनिवर्स से, डिवाइन से, वो कहीं कबूल नहीं हो रही है, आपका मैनिफेस्टेशन वर्क नहीं कर रहा, आपका हीलिंग प्रोसेस वर्क नहीं कर रहा, इसीलिए वर्क नहीं कर रहा है डियर, क्योंकि आप पूरा अपना फोकस जो है अपने पार्टनर के ऊपर लगाए हो, थर्ड पार्टी के ऊपर लगाए हो, डिस्टर्ब हो चुके हो आप। ये चीज़ यहाँ पर दिख रही है। चलिए हम देखते हैं कि आपके कार्ड यहाँ पर ये बता रहे हैं, लेकिन पार्टनर की एनर्जी की बात करी जाए तो आप देख लीजिए पार्टनर की एनर्जी। देखिए बात करी जाए आपके पार्टनर के कार्ड की तो आप देख रहे हैं एट ऑफ सोर्ड्स है, नाइट ऑफ सोर्ड्स है। हाँ, नाइट ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है, द फूल। आपका पार्टनर जो है एकदम बेवकूफ़, ठीक है। उन्होंने हमेशा कच्चे कान के थे, दूसरों की बातों में बहुत आए हैं। यहाँ पर कौन है, यहाँ पर है आ, क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, मैनिपुलेशन वाली एनर्जी है, किसी के भड़कावे में इन्होंने रिश्ता खराब किया है और डियर ईगो में आए हैं। और यहाँ पर जो प्यार था, जो लव था, टू ऑफ कप्स की एनर्जी है, एक ऐसा लव, एक ऐसा प्यार था आप दोनों के बीच में जहाँ पर आ, सोलमेट वाला कनेक्शन था। इस इंसान ने अपने ही हाथों ये पूरा रिश्ता खराब किया है। ये स्टक लाइफ आपकी पास्ट लाइफ से जुड़ी है डियर। मैंने यही चीज़ यहाँ पे बोली थी, यही चीज़ यहाँ पर दिख रही है। और यहाँ पर आपकी बात करने का मतलब है कि यहाँ पर आपकी एनर्जी आई है आपके पार्टनर की एनर्जी में, आपके पार्टनर की एनर्जी में आपकी एनर्जी भी शामिल है। ये स्टक लाइफ आपकी पास्ट लाइफ से जुड़ा है और आपकी लाइफ स्टक है। सोलमेट कनेक्शन है डियर आप दोनों का। आपका बार बार आप आपके पार्टनर को याद करते रहते हैं, आप चाहते तो हैं उन्हें भूल जाएं, पर डियर आप नहीं भूल पाते हैं क्योंकि यहाँ पर आपका एनर्जी निकला है। आपका पार्टनर भी आपको नहीं भूल सकता है क्योंकि आप दोनों का जो कनेक्शन है वो सोलमेट कनेक्शन है, वो डिवाइन कनेक्शन है। और डियर ये पार्टनर आपसे उसी तरह से कनेक्ट है जिस तरह से आप इनसे कनेक्ट हैं। जब आप इन्हें भूल नहीं पा रहे हैं, जब आप इनको दिल से निकाल नहीं पा रहे हैं, तो ये पार्टनर भी आपको दिल से नहीं निकाल पाएगा, नहीं भूल पाएगा। भले ही ये आपसे दूर चला जाए या आपके अलावा किसी और की ज़िंदगी में भी शामिल क्यों ना हो जाए, ठीक है, उसको बहुत याद आती रहेगी, आपकी बेचैनी होती रहेगी। इस पर्सन ने आपके साथ बहुत गलत किया है। इस पर्सन की एनर्जी बता रही है कि इस पर्सन ने आपकी लाइफ को बहुत ख़राब किया है, चाहे वो किसी के कहने पर किया हो, इस रिश्ते पर काम ख़राब किया है, वो भी इस पर्सन की ही गलतियां हैं। इनने ईगो बहुत दिखाया, यहाँ पर जो कार्ड है वो आप देख ही रहे हैं, ईगो बहुत दिखाया है। किसी के बहकावे में आकर इस पर्सन ने अच्छी खासी लाइफ जो थी ना उसका कचरा कर दिया है। आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया, आपको हर रिश्ते में आ, डर लगता है। अब अब आप आगे नहीं बढ़ना चाहते हैं, आप किसी पे ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, आप डर के साए में जी रहे हैं। भरोसा करना मुश्किल है डियर अब आपके लिए। कहते हैं ना कि एक बार किसी के साथ चोट हो जाए तो वो दूसरी बार भरोसा नहीं कर सकता। वही चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि यहाँ पर आप अब भरोसा नहीं कर पा रहे हैं, आप किसी पर भी विश्वास नहीं कर पा रहे हैं और समझ नहीं पा रहे हैं कि स्टक हो गए हैं पूरी तरह से। ये लाइफ जो है आपकी स्टक हो गई है, कहीं ना कहीं एक तरह से रुक गई है, थम सी गई है। परिस्थितियां आपको अटका के रखी है डियर। आपके पार्टनर ने आपको बहुत ज़्यादा पेन दिया था, बहुत ज़्यादा दर्द दिया था, बहुत ज़्यादा तकलीफ दी थी। आपके पर्सन और थर्ड पार्टी के कार्ड जो यहाँ पर निकले हुए हैं दोनों को मैच करके देखा जाए तो डियर आप कार्ड देख लीजिए। आपके लिए तो उनके दिल में जो फीलिंग्स है वो मैं बता ही दूंगी। अभी तो उन्होंने जो गलत किया है वो मैंने आपको क्लियर किया है, लेकिन देखिए आपके पर्सन भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, कैसे भाग रहे हैं? ऐसा नहीं है कि वो थर्ड पार्टी से डर के भाग रहे हैं या थर्ड पार्टी के इसमें डियर इस तरह से भाग रहे हैं कि नाच रहे हैं आपके पार्टनर, थर्ड पार्टी के आगे पीछे घूम रहे हैं आपके पार्टनर। ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को नचा रही है अपनी उंगलियों पे, कहीं ना कहीं ताथा थैया करते हुए दिख रहे हैं आपके पार्टनर। और डियर ये दिख रहा है कि ये एक बेवकूफ़ इंसान है, इन्होंने अपनी बेवकूफ़ियों के चलते अपने अच्छे खासे परिवार को, अच्छे खासे रिश्ते को, हस्बैंड वाइफ के रिश्ते को, परिवार को या फिर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के रिश्ते को ख़त्म किया है इस थर्ड पार्टी के पीछे। इस थर्ड पार्टी का हाथ थामने के लिए इन्होंने आपका हाथ छोड़ा था, ठीक है। ये दिख रहा है कि इस पार्टनर की बेवकूफ़ियों की वजह से इन्होंने अपना रिलेशन ख़राब करा है। थर्ड पार्टी का आ, डोमिनेट नेटिंग नेचर है और वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा डोमिनेट करती आई है डियर। और यहाँ पर ऐसा भी दिख रहा है कि ये यूज़ कर रही थी आपके पार्टनर का। ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को यूज़ करती रही और आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा था कि ये थर्ड पार्टी उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करती है, बहुत ज़्यादा लव करती है, जबकि थर्ड पार्टी इनको बेवकूफ़ बना रही थी आपके पर्सन को, और ये पर्सन जो है बेवकूफ़ बनते चले जा रहे थे। थर्ड पार्टी पे इन्होंने बहुत ज़्यादा पैसे लुटा दिए, अपना मनी लुटा दिया, अपना प्यार लुटा दिया, और सबसे जो कीमती इनके लिए था वो था समय, ठीक है, जो आपको कभी दिया नहीं था। हमेशा आपके पास आते थे तो कहते थे मेरे पास समय नहीं है, मुझे वहाँ जाना है, मेरे पास समय नहीं है, मेरी बिजनेस डील है, और ये बेवकूफ़ बन के उस थर्ड पार्टी पे अपना समय लुटा रहे थे। उस समय की कोई वैल्यू नहीं रखी इस थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर को बर्बाद करने में। थर्ड पार्टी ने आपके पार्टनर का समय भी बर्बाद करा, आपके पार्टनर का मनी भी बर्बाद करा, जितना ये आपके पार्टनर से ले सकती थी इसने लिया है, ठीक है। और थी था पे ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है डियर, आपका जो पार्टनर है आप उस हिसाब से रेजोनेट कर लीजिएगा। ये एक general collective reading है और डियर इसे एक गाइडेंस की तरह लीजिएगा, कोई डिसीजन नहीं लेना है किसी को भी, क्योंकि आप लोग बहकावे में आकर डिसीजन ले लेते हैं। पहले सच्चाई को समझिए और पूरी सच्चाई देखिए, उसके बाद ही, क्यों? क्योंकि कार्ड जो है वो पॉसिबिलिटी बताते हैं, असली डेस्टिनेशन क्या है वो डिवाइन को पता है। कार्ड के ऊपर डिसीजन लेना गलत बात है, कार्ड को सिर्फ एक गाइडेंस के तौर पे लिया कीजिए, ठीक है डियर। देखिए यहाँ पर यह भी दिख रहा है कि बहुत समय बर्बाद कर दिया आपके पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी के पीछे, और थर्ड पार्टी लूटती रही, थर्ड पार्टी आपके पार्टनर का फ़ायदा उठाती रही, थर्ड पार्टी ने खूब मज़े मारे हैं आपके पार्टनर के साथ में, थर्ड पार्टी ने खूब पैसा लिया है, खूब इंजॉय किया है, दिल खोल के इंजॉय किया है, क्योंकि कार्ड बता रहा है कि थर्ड पार्टी को बहुत बढ़िया एक ऐसा पार्टनर मिल गया था जो उसके ऊपर खूब पैसे लुटा रहा था, जो उसे घुमा रहा था, जो उसे फिरा रहा था, जबकि आपके लिए आपके पार्टनर के पास टाइम नहीं था, आपको कभी घुमाने नहीं ले गया, आपके साथ में जब भी जाना रहता था लड़ाई झगड़े करना, इस तरह का उसका बिहेवियर रहा है। और डियर यहाँ पर थर्ड पार्टी के साथ में उचकते कूदते घूमते फिरते रहते हैं ये पार्टनर, तो आज इनको उस गद्दारी का एक ऐसा सिला मिलने वाला है कि ये पार्टनर जो है इनके पैरों तले ज़मीन खसकने वाली है। क्यों? क्योंकि इन्होंने आपके साथ में गद्दारी की थी, आपके साथ में धोखा किया था, आपके साथ में चीट किया था, वही चीज़ आज इनके हिस्से में आ रही है। थर्ड पार्टी इनका पैसा रुपया सब कुछ लेकर भागती नजर आ रही है।
क्या होता है कि जो यूनिवर्स है, जो डिवाइन है ना, वो एक, वो कहावत है ना, होनी होनी को कोई नहीं टाल सकता। तो यहाँ पर होनी घटने वाली है। किस तरह की यूनिवर्स की प्लानिंग है, यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है, कहीं ना कहीं कोई ऐसा ट्रिगर इसको देगा आपके पार्टनर को कि इनको हकीकत समझ में आएगी कि ये थर्ड पार्टी क्या है, इनको हकीकत समझ में आएगी कि आपका प्यार क्या है। तो एक ट्रिगर मिलना बहुत ज़रूरी है, उसके बाद ही तो ये इंसान समझ पाएगा कि ये थर्ड पार्टी ने इनका कितना यूज़ किया और इनको किस तरह से नचाया है और आपने इनको कितना प्यार दिया था, आपने इनके लिए क्या समर्पित किया, वो सारी चीज़ों में डिफरेंस इनको दिखेगा डियर। और ये देख पाएंगे, सच्चाई को समझ पाएंगे, देख पाएंगे, इनकी आंखों पे जो पर्दा बंधा हुआ है ना वो हटेगा, कहीं ना कहीं इनको सच्चाई समझ में आएगी। देखिए अभी आपके पार्टनर के जो लेसन है ना वो कंप्लीट नहीं हुए। जब तक इनके लेसन कंप्लीट नहीं होंगे, जब तक ये और चीज़ें नहीं सीखेंगे, जब तक आपके पार्टनर को और समझदार बनना है, ठीक है, जब आपके पार्टनर आपकी वैल्यूज़ करना समझ जाएंगे, जब आपके पार्टनर आपके प्यार को समझ जाएंगे, आपके रिस्पेक्ट को समझेंगे ना, तब जाके इनके लाइफ के ये प्रॉब्लम जो है, यूनिवर्स जो है वो माफ़ करेंगी। क्योंकि ये पार्टनर ने कभी आपको सच्चे दिल से चाहा ही नहीं, आपका यूज़ किया था। हो सकता है आपकी शादी भी ऐसे ही यूजेबल तरीके से की गई हो या फिर किसी डर के साए में इसने आपसे शादी करी थी, ऐसा कुछ हो सकता है। पर डियर ये इंसान आपको यूज़ किया था, तो आगे जाकर इसको उसका कर्मा तो भुगतना ही पड़ेगा, क्योंकि इसने आपसे प्यार नहीं किया था, इसने आपको चीट किया था। और देखिए कर्मा क्या होता है, आज नहीं तो कल उनके, अ, जो कर्मा होते हैं वो लाइफ टू लाइफ चलते रहते हैं। आज ये है तो कल उनके बच्चों को वो चीज़ फेस करनी पड़ती है। तो यहाँ पर वो चीज़ें निकल के आती ही है। तो यहाँ पर ये कर्मा यही बता रहा है कि होने को कोई नहीं टाल सकता है और जो आपके पार्टनर ने बोया है वो तो उन्हें काटना ही पड़ेगा, है ना। ये थर्ड पार्टी उनकी खुद की बनाई हुई है, तो ये थर्ड पार्टी उनको ट्रिगर देगी, ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर को रोड पे लाने वाली है, ठीक है। आपके पार्टनर से जितना रुपया पैसा ले सकती थी लेगी और चली जाएगी। आपके पार्टनर को आएगी समझ, आएगी, देर से आएगी, पर डियर समय के साथ साथ कहते हैं ना, अंत समय में भी कुछ लोगों को इतना टाइम देती है यूनिवर्स के समझ जाए समझ जाए, पर वो नहीं समझ पाता है। अंत समय में उसे समझ में आता है कि मेरा अपना कौन है, मेरा पराया कौन है। तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है और ये आपके पार्टनर को भी समझ में आएगा कि सच क्या है, झूठ क्या है, ये थर्ड पार्टी कितना, अ, आपके पार्टनर के साथ में लॉयल रही है, ये चीज़ आपके पार्टनर समझेंगे।
देखिए, आपके बात करी जाए तो आपने कभी नहीं सोचा था कि ये पार्टनर जो है आपको इस थर्ड पार्टी सिचुएशन में डालेंगे या आपको यूज़ कर रहे थे या आपके साथ में धोखा कर रहे थे। आप तो सच्चे दिल से इनसे कनेक्ट थे, आप तो सच्चे दिल से इनसे प्यार करते थे, लेकिन इस पार्टनर ने आपके साथ में गद्दारी की है ना, तो इसलिए इसको इसका कर्मा इसको भुगतना पड़ेगा, इसको इसका हाल आ, सहना पड़ेगा। जो ट्रिगर इनको मिल रहे हैं वो अकेले ही सहने पड़ेंगे। आपको सिर्फ एक तरह से क्या करना है, आप कर भी सकते हैं तो क्या कर सकते हैं, हीलिंग सेंड कर सकते हैं डियर। बाकी आप इनके जो ट्रिगर मिल रहे हैं, जो इनको जो तकलीफें मिल रही है, आप इन्हें राय नहीं दे सकते हैं क्योंकि ये यूनिवर्स का काम है। आप उनको किसी तरह से राय देकर या बचाने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा कि यहाँ पर वेट वाली एनर्जी आएगी, आप लोगों का रियूनियन नहीं होगा, इनको इनका कर्मा अकेले भुगतना पड़ेगा। देखिए, जब आपको पता चला था ना कि ये थर्ड पार्टी सिचुएशन में फंसे हुए हैं, इनका रुपया पैसा कहाँ जा रहा है, इनका टाइम कहाँ जा रहा है, आजकल ये बिजी कहाँ रह रहे हैं, तब आपको बहुत बुरा लगा था, आपको बहुत धक्का लगा था, आपके पैरों तले तो ज़मीन खसक गई थी डियर कि ये पार्टनर जो है आपको इस तरह से चीट कर सकता है। तो आपका शक जो है यकीन में हो गया था कि ये पार्टनर इतना ज़्यादा नीचे गिर सकते हैं। इनके पैसों का इशू है, ठीक है, परेशानी है, कोई तो काम रुक गया है आपके पार्टनर का। अब इनको समझ में आ रहा है कि इनकी लाइफ में प्रॉब्लम शुरू हो गई है। क्यों? क्योंकि पैसे तो ख़त्म हो गए, थर्ड पार्टी को जितना रुपया पैसा लेना था उन्होंने ले लिया, जो चीज़ें उनको चाहिए थी आपके पार्टनर से ले ली गई है। डियर, परेशानी तो आएगी जब इंसान के पास पैसा ख़त्म हो जाएगा लाइफ में, पैसा ही सब कुछ था थर्ड पार्टी के लिए, लेकिन आपके पार्टनर को तो पैसा नहीं, आपके पार्टनर को तो थर्ड पार्टी चाहिए थी, तो आपके पार्टनर ने थर्ड पार्टी पर बहुत सारा फाइनेंस लुटा दिया। इसका भुगतान क्या हुआ, इनका बिजनेस चौपट हो गया, इनका कैरियर कहीं ना कहीं रुक गया और डियर आपके पार्टनर जो है स्टक हो गए हैं अपनी फूटी किस्मत के लिए। आपके पार्टनर किसको गलत ठहरा रहे हैं? आपको। पैसा किसने बर्बाद किया? थर्ड पार्टी ने। यहाँ पर भी आपके पार्टनर आपको ही ब्लेम कर रहे हैं कि आप गलत हैं, आप अच्छे नहीं हैं, इन्होंने कभी आपको सही नहीं माना। तो आज भी इनको वही आ, क्या होने वाला है, यूनिवर्स की तरफ से, डिवाइन की तरफ से ट्रिगर मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि ये आज भी आपको कसूरवार ठहरा रहे हैं, कर खुद रहे हैं, गलतियां खुद की है और डियर जिम्मेदार आपको ठहरा रहे हैं, इसलिए इनको ट्रिगर मिलना बहुत ज़रूरी है। आपको गलत ठहराया जा रहा है और बर्बाद खुद होके बैठे हुए हैं, बर्बाद खुद अपने आप को करे हैं। इन्होंने थर्ड पार्टी के साथ में रिश्ता बनाया, थर्ड पार्टी के पीछे आपको ठुकराया और डियर आज जब लुट पिट गए हैं तो आप पर ब्लेम कर रहे हैं, ठीक है।
इस पर्सन को इसकी गलतियों का एहसास भी होगा और इसको अभी और ट्रिगर सहन करने हैं, इसको अभी अपनी लाइफ में और लेसन सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी तक इनके जो दिमाग है ना वो ठिकाने नहीं आया है। जब इनका पूरी तरह से दिमाग ठिकाने आएगा तब जाके ये पार्टनर की अवेकनिंग होएगी, तब जाके ये पार्टनर जो है ना चेंज हो पाएगा, तब आपकी लाइफ के लायक हो पाएगा और ये आपके ऊपर डिसीजन होगा कि आपको इस पार्टनर को अपनाना है या नहीं अपनाना है, क्या करना है आपको इस पार्टनर का, क्या नहीं करना है। ठीक है, आपको छोड़ दिया था ना इन्होंने, आपको छोड़कर चले गए थे, अब परेशान हो गए हैं और इन्होंने आपका तमाशा बनाया था, बहुत लोगों के सामने आपको बहुत कुछ कहा है, बहुत ब्लेम किए हैं आपको, आपकी रिस्पेक्ट नहीं किए, वो सारी जितनी भी इन्होंने आपके साथ में किया है ना, एक समय यूनिवर्स इनको दिखाएगी, दूसरे लोग इनके साथ में वही तमाशा बनाएंगे, वो दूसरे लोग इनका मजाक उड़ाएंगे और डियर इनको भी उसी सिचुएशन का सामना करना पड़ेगा जिस सिचुएशन से इन्होंने आपको गुजारा है। जैसे को तैसा तो मिलता ही है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर को अभी बहुत लेसन सीखना है डियर, आपको धोखा दिया था, अब ये पर्सन की लाइफ उलझ गई है, बहुत ज़्यादा उलझे हुए हैं, सुलझने की कोई उम्मीद नहीं दिख रही है। ऐसा लग रहा है कि ये रिग्रेट फील कर रहे हैं। रिग्रेट फील करने की वजह जो है, इनको कोई रास्ता नहीं मिल रहा है। आप जब इनके साथ में रहते थे तो कहीं ना कहीं आप इनको हील कर देते थे। आपके साथ में जब ये पर्सन कनेक्ट थे, कहते हैं ना किसी की एनर्जी ऐसी होती है कि भले वो दिल से उसको ना याद करे या ना बोले, पर उसकी एनर्जी जो होती है वो सामने वाले को हील करती है, एक सपोर्ट करती है। तो वो सपोर्ट आपका जो है अब इस पार्टनर के पास नहीं है, क्योंकि आपके पार्टनर आपको त्याग चुके हैं, आपको छोड़ चुके हैं, आपके साथ में इन्होंने धोखा दिया था। तो यूनिवर्स ने वो हीलिंग जो आप इन्हें सेंड करते थे ना, वो इनके तक जाने ही नहीं दे रही है। इनको इसीलिए इतना ट्रिगर मिल रहा है, इतना पेनफुल सिचुएशन का सामना करना पड़ रहा है, गिल्ट फील कर रहे हैं आपके पार्टनर। यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी भी दिख रही है कि ये आपके पार्टनर को बहुत बुरा मान रही है थर्ड पार्टी। अब क्या हो रहा है, थर्ड पार्टी की बात करी जाए तो थर्ड पार्टी जो है ना डियर, ये आपके पार्टनर को बहुत बुरा मान रही है। सबसे बुरे आज आपके पार्टनर ही हैं इस थर्ड पार्टी के लिए। आपने आज भी अपने पार्टनर को कभी बुरा नहीं कहा, बस आप ये चाहते हैं कि इस पार्टनर ने जो आपके साथ में करके गया है, जिस भी तरह का बिहेव किया है, आपके साथ में छल किया है, धोखा दिया, आपके बच्चों को छोड़ दिया, आपकी लाइफ को तोड़ दिया है, आपके परिवार की वैल्यू नहीं करी है, आप सिर्फ यूनिवर्स पे, डिवाइन पे ट्रस्ट करके बैठे हैं। आपको तो बस ये चाहिए कि जस्टिस होगा। आप भरोसा रखें यूनिवर्स पे, आपको ईश्वर पे भरोसा है, आपको पूरा पूरा भरोसा है डिवाइन पर कि डिवाइन जो है, यूनिवर्स जो है मेरे साथ में जस्टिस करेगा। लेकिन ये थर्ड पार्टी का अब क्या है, अब आप देखिए थर्ड पार्टी की सोच कहाँ पर डिपेंड कर रही है। थर्ड पार्टी का मानना है कि वो आपके पार्टनर को बहुत बुरा मान रही है। थर्ड पार्टी को ऐसा लग रहा है कि सबसे ज़्यादा बर्बाद करने में आपके पार्टनर का हाथ है। तो मैंने कहा ना, जैसे को तैसा मिलता ही है। तो यहाँ पर वही चीज़ दिख रही है कि ये जो भी थर्ड पार्टी है अब आपके पार्टनर को ऐसा मान रही है कि आपके पार्टनर ने इस पार्ट, थर्ड पार्टी का लाइफ जो है बर्बाद कर दिया है। थर्ड पार्टी का हर एक खूबसूरत पल जो था ये आपके पार्टनर के कारण बर्बाद हो चुका है। ये थर्ड पार्टी बर्बादी के रास्ते पे आ गई है, इस थर्ड पार्टी को ऐसा लग रहा है। और डियर इसका जिम्मेदार ये आपके पर्सन को मानती है। थर्ड पार्टी को ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर के साथ अटैच होने से इनकी लाइफ में प्रॉब्लम आ गई है, इनकी लाइफ जो है ना वो प्रॉब्लमों से भर गई है। वो आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं एक तरह से बोला जाए तो बहुत ज़्यादा क्या बोलते हैं, उन पर बहुत नाराज़ भी है, गिल्ट फील कर रही है, मनुष्य मानती है एक तरह से कि यार ये इंसान से मैं कनेक्ट हो गई हूँ तो इसके साथ में कनेक्ट होने के बाद में मेरी लाइफ तो पूरी तरह से बर्बाद हो गई है, एक तरह से अशुभ है वो आपके पार्टनर के लिए, इस तरह का मानती है। गिल्ट फील हो रहा है इस थर्ड पार्टी को, दिमागी तौर पे ये थर्ड पार्टी बीमार हो रही है, इस थर्ड पार्टी को बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा है फंस गई है, आपके पार्टनर ने फंसा लिया डियर। यहाँ पर जबकि क्या था सिचुएशन वो आपको पता है कि ये थर्ड पार्टी ने क्या काम करके अपनी डार्क एनर्जीज का यूज़ करके आपके पार्टनर को स्टक किया था, आपके पार्टनर को यूज़ किया था। लेकिन जैसे ही थर्ड पार्टी का सारा फ़ायदा पूरा हो गया, अब आपके पार्टनर के अंदर उसको बुराइयां नज़र आ रही है, अब आपके पार्टनर के अंदर उसको बहुत ज़्यादा दिक्कतें नज़र आ रही है। जितना उसको लेना था ले चुकी है, जितना फ़ायदा उठाना था उठा चुकी है। अब आपके पार्टनर काय से गुजर रहे हैं, फाइनेंशियल इशू से। तो अब फाइनेंशियल इशू में वो मदद करना नहीं चाहती है, वो चाहती है कि आपके पार्टनर को भगा दिया जाए। तो यहाँ पर स्टक हो रही है, बहुत ज़्यादा सोचा जा रहा है, बहुत ज़्यादा ब्लेमिंग वाली एनर्जी आ रही है। आपके पार्टनर के साथ में रहना नहीं चाह रही है। आपके पार्टनर के साथ में शुरू में तो इसने खूब रुपया पैसा लिया, आपके पार्टनर का साथ चाहा, इसने खूब इंजॉय किया और खूब पार्टी वार्टी खूब इंजॉय किया गया। पर डियर जब समय ख़राब आता है ना तो कहते हैं ना कि साथ छोड़ देते हैं, तो यहाँ पर इस थर्ड पार्टी ने तो साथ छोड़ दिया आपके पार्टनर का, फंस गए हैं आपके पार्टनर। और थर्ड पार्टी को ऐसा लग रहा है कि ये आपके पार्टनर ने फंसाया है इस थर्ड पार्टी के साथ में, तो चालों में फंस गई है ये थर्ड पार्टी। खुद ही की जो जाल बना रही थी, खुद की जो चालें चल रही थी ना, वही चाल आज इनके आगे भारी पड़ गई। ये सोच रही थी बहुत अच्छा रुपया पैसा ले लूँ, सब कुछ कर लूँ और ये पार्टनर मुझे फ्री में मिल गया है, मेरा खर्चा करता रहेगा। आज इसको ऐसा लग रहा है कि ये खुद अपने ही जाल में फंस गई है। देखिए आपकी प्रार्थना, आप मेडिटेशन जो कर रहे थे ना, जो आपके पार्टनर के लिए, वो आपके पार्टनर के लिए तो काम नहीं आया। क्यों? क्योंकि यूनिवर्स का मानना है कि जिस इंसान ने गलत किया है उसको तो उसकी सज़ा मिलेगी, तो आपके पार्टनर के लिए वो काम नहीं आया। लेकिन ये चीज़ के लिए काम आया है आपका मैनिफेस्टेशन कि आपको जस्टिस दिया जाएगा। यूनिवर्स ने, डिवाइन ने ये मान लिया है कि आपको, आपके साथ में न्याय करना ही होगा। और डियर ये न्याय की शुरुआत ये है कि ये थर्ड पार्टी जो है अपने आप को फंसा हुआ मान रही है। ये थर्ड पार्टी को लग रहा है कि ये जाल में फंस गई है और ये आपके प्रार्थनाओं का असर है, ये आपके प्रेयर का असर है, आपकी दुआओं का असर है, जो यहाँ पर इस थर्ड पार्टी के साथ में सब कुछ उल्टा पुल्टा हो रहा है। ये परेशानियों से गुजर रही है, डिप्रेशन में है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि थर्ड पार्टी की तबीयत जो है बहुत ज़्यादा ख़राब होती दिख रही है, बहुत ज़्यादा उलझी उलझी सी रह रही है डियर। ये थर्ड पार्टी पैसों से जुड़ी थी ना आपके पार्टनर के साथ में, अब आपके पार्टनर के पास पैसा नहीं है तो ये थर्ड पार्टी को बेचैनी हो रही है। अब ये थर्ड पार्टी को घबराहट हो रही है कि पैसा कहाँ से आएगा, कैसे इसके फ्यूचर का आगे का इंतजाम होगा, और ये जो थर्ड पार्टी है अपने फ्यूचर को लेके थोड़ा परेशान हो रही है। आपके पार्टनर को इसने बातों में फंसाया था, फ़ायदा उठाती रही डियर आपके पार्टनर का। आपके पार्टनर के भो, भोलापन तो नहीं कहूँगी, इतने भोले तो नहीं आपके पार्टनर के उनको भोला कहा जाए। ये इंसान के फ्लर्टिंग नेचर का फ़ायदा उठाया गया है, ठीक है। इनको फ्लर्ट करने की जो आदत थी ना, उसका नेचर का फ़ायदा उठाया गया है। अब ये थर्ड पार्टी परेशानी में है डियर, और आपके पार्टनर भी परेशान है। दोनों के बीच में ट्रस्ट इशू चल रहा है, लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, नेगेटिविटी दोनों में, ओवर थिंकिंग चल रही है डियर। तो यहाँ पर यही दिख रहा है। आपके लिए गाइडेंस की बात करी जाए तो आपके गाइडेंस की बात में मुझे यही दिख रहा है कि आपको डियर अपने आप को हील करने की ज़रूरत है। आप हीलिंग प्रोसेस पे ध्यान दीजिए, आप मेडिटेशन कीजिए, मैनिफेस्टेशन कीजिए, ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा हील करेगी और आपकी एनर्जी जिस तरह से हील होगी, जिस तरह से आप हील होंगे, आपके पार्टनर तक आपकी एनर्जी एक ना एक दिन वर्क करेगी। ओके डियर, तो ये है थर्ड पार्टी सिचुएशन। आपकी क्या एनर्जी थी, आपके पार्टनर आपको लेके क्या फील कर रहे थे, थर्ड पार्टी क्या सोचती है आपके पार्टनर को लेके। तो डियर आज हमने पूरी पूरी लॉन्ग reading करी है और पूरी सिचुएशन को जानने की कोशिश करी है कि थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच की सिचुएशन क्या है। आई होप आप लोगों को रीडिंग अच्छी लगी होगी, कुछ ना कुछ गाइडेंस मिला होगा, कुछ ना कुछ रेजोनेट करा होगा डियर। और अगर रेजोनेट करा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू दिल से।